प्रयार दोस्तों आईए आपका सबका स्वागात और Trigonometric Equations के Part 2 से Continue कर रहे हैं Trigonometric Equation का जो Part 1 था उसमें हम यहां तक छोड़ गए थे कि जब n equal to 2 रखते हैं तो फीटा की वैलू हो जाती है 2πाइ प्लस अल्फा तो 2πाइ प्लस अल्फा हो जाती है और अगर n की value मैंने minus 2 रख दी तो यह हो जाती है theta की value minus 2 pi और minus 1 to the power minus 2 minus 1 to the power minus 2 is plus 1 और plus 1 alpha तो आप यह notice करो क्या notice करोगे आप यह से रखते जाएं तो आप यह notice करिए कि जब जब pi का multiple odd है कभी 1 है कभी minus 1 है कभी 2 minus 2 तो जब odd multiple है तो यहाँ minus alpha है और जब e1 है तो यहाँ पर क्या है plus alpha है तो उसके लिए यह जो है यह भी यही कह रहा है कि जब odd है देखो minus 1 तो यहाँ minus alpha यहाँ 5 है तो यहाँ minus है तो इसमें जब आप odd रखोगे, odd value रखोगे, तो minus 1 to the power odd, minus 1 to the power odd आपका minus हो जाएगा, तो आपके पास ये सारी values आ जाएगी, और जब आप even रखोगे, 2 रखोगे, minus 2, 4, minus 4, 6, minus 6, तो ये सारी values आपको आने लगेगी, तो इसका मतलब है कि ये सारी जो values हैं, these values can be combined through this solution, इस solution से these values can be combined, इस solution में सारी values लिख गई, लिख गई मतलब ये एक formula हो गया, क्या formula हो गया, कि sin theta बराबर sin alpha होगा, तो theta is equal to this much होगा, ये आगे आपने पास, तो आप मेरे दोस्तों, मैं आपको finally जो हमारे पास results थे, वो सारे results लिख देता हूँ, ताकि आपको ध्यान रखने मे कोई तकलीफ ना हो, फिर हम आगे के questions करते हैं, जो मैंने आप से promise किया था, सबसे पहले मैं NCRT के questions करूँगा, तो आप बिलकुल चिंता नहीं करें, देखे, आपका जो पहला formula है, sin theta is equal to 0, तो theta की value होगी n pi, and of course n belongs to z, n belongs to z, लिखना नहीं भूले ने आप, और cos theta is equal to 0 होगा, तो theta की value होगी odd pi by 2, 2n plus 1 pi by 2, कहीं कहीं minus भी लिखा रहे था, वो भी true है, और 10 theta अगर 0 है, तो देखा था हमने की theta, अगर sin theta 0 है, तो 10 theta 0 है, इसलिए sin theta और 10 theta 0 का एक ही solution है, अब अगर आपके पास है, sin theta बराबर sin alpha, sin theta equal to sin alpha, theta is equal to n pi, plus minus 1 to the power n alpha, और n belongs to z, सब में ही लिखना है, n belongs to z, लिखना नहीं भूलना, cos theta equal to cos alpha, तो theta की value होगी, 2n pi, plus minus alpha, n belongs to z, 10 theta equal to 10 alpha, ज्यादा formula ही निसमें, हो के आपका काम, 10 theta equal to 10 alpha, तो theta की value हो जाएगी, n pi, plus alpha, n belongs to z, लेकिन square का मामला हो, तो square में थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, square वान तिलब ये वाली बात, ध्यान से देखिए, अगर आपके पास, sin square theta is equal to sin square alpha हो, cos square theta is equal to cos square alpha हो, 10 square theta is equal to 10 square alpha हो, तो इन सब का solution एक ही होता है, वो होता है, theta is equal to n pi, plus minus alpha, where n belongs to z, तो ये सारे हो गए, आपके पास solutions, ये सारे cases हो गए, इनके अलावा कोई नया case हो गई नहीं, तो ये सारे cases हैं, जो समप कर दिया आपने, अब अगर आप ये तीनों याद नहीं भी करते हैं, तो ये तीनों याद करिए, ये तीनों most important है, क्यों? अगर sin theta 0 है, तो 10 theta is equal to 10 of 0 लिख देंगे, तो इस तरीके से आपका काम बन जाएगा, अब मैंने जो आपको promise किया था, कि हम NCRT discuss करेंगे आप से, तो दोस्तों वो समय आगया है, कि NCRT आप से discuss करें, मैं आप से line से सारे questions discuss करता हूँ, ठाकि आपको confidence भी आए, और motivation भी मिले, उसमें लिखा है कि find, principle and general solution, लेकिन अभी हम कौन सा case कर रहे हैं, यह अभी हम general solutions का case कर रहे है, principle भी मैं आप से discuss करूँगा, पर अभी मैं general solutions का करना हूँ, और इनके अगर proof चाहिए हो, तो आप मुझे लिखना, comment box में मैं आपकी मदद करूँगा, लिखूँगा आपको, इनके proof भी समझाऊँगा, यह exercise है, exercise आपकी आएगी, 3.4, और पहला question है, 10x is equal to root 3, 10x is equal to root 3, तो 10x is equal to root 3, तो 10x is equal to क्या हो जाएगा आपके पास, आपके पास 10x is equal to हो जाएगा, 10 pi by 3, तो x की value आजाएगी, यह वाले formula से, 10x is equal to 10 alpha से, theta की जाएगे x आजाएगा, n pi plus, alpha की जाएगे आजाएगा, pi by 3, n belongs to z, यह पहला question है, दूसरा question है आपका, sec x is equal to 2, sec x का कोई है क्या, नहीं पर cost का तो है ना, तो दोनों दरह आप reverse कर दो, में inverse कर दो, तो cos x हो गया, 1 by 2, cos x 1 by 2, तो cos क्या होता है, 1 by 2 का होता है, cos 60 degree में, ठीक है, 60 degree में होता है, तो 5 by 3 लिग दो, यह 60 degree में लिग दो, कोई issue नहीं है उसमें, तो x की value हो जाएगी, आपके पास, 2 n pi, plus minus, यह वाला लगाएंगे case, alpha, और alpha की जाएगे, दोस्तों आ जाएगा, pi by 3, n belongs to z, n belongs to z, यह second x is equal to 2, third है, third case है, आपका cortex is equal to minus root 3, इसमें आप लिख सकोगे, इसको 10 x is equal to minus 1 by root 3, minus 1 by root 3, 10 में कब होता है, 10 pi by 6 में होता है, यह minus अंदर जाने दो, तो यह जाएगा, 10 minus pi by, 10 minus pi by 6, 10 minus pi by 6 हो गया, तो यह 10 minus pi by 6, आपको दिख नहीं रहा होगा, क्योंकि यह मेरे, मोबाइल पर बता रहा है, कि आपको दिख नहीं रहा है, तो यह ऐसा लिख देता हूँ, 10 minus pi by 6, यह हो गया, 10 x is equal to, आप फॉर्मूला लगा दे, वो जो फॉर्मूला है, 10 theta equal to 10 alpha का, तो यह हो जाएगा, x is equal to n pi, plus minus pi by 6, where n belongs to z, यहाँ वाला भी आपको, यहाँ तक का clear होगा, यह नहीं भी दिख रहा होगा, तो मैं लिख देता हूँ, यहाँ लिखा है, n belongs to z, और यहाँ भी यही लिखा हुआ है, इसके साथ में, n belongs to z, तो थोड़ा आप को आपरेट करना, काम काफी कुछ आपका बन गया है, अब question number देखिए, 4, question number 4 है, cosec x is equal to minus 2 है, तो यह मैं आपके उपर छोड़ दूँ, क्या, कि आप कर लेंगे, तो मैं direct click देता हूँ, इसका solution, x is equal to n pi, plus minus 1 to the power n, into minus pi by 6, minus pi by 6, where n belongs to z, तो यह तो दूस्तों, फोर्थ question, फिफ्थ मैंने वैसे कल किया हुआ था, लेकिन थोड़ी सी, अलग method थी, आज मैं आपको अलग method से करता हूँ, आप बिलकुल भी किसी भी प्राकार से hesitate ना करें, मुझे लिखें, लिखें, बात करें, जो भी problem आएगी, हम मिलकर के solve करेंगा उसे, इसी चिंता की कोई बात है नहीं, अब आपका जो फिफ्थ question है, मैं इसको थोड़ा अलग धंक से कर देता हूँ, cos 4x is equal to cos 2x, यह आपका problem, cos 4x is equal to cos 2x, तो इसको करने के लिए, देखो आप, यह वाला फॉर्मूला लगा दे, cos theta equal to cos alpha, कोशिस करें कि बड़ा वाला एंगल left side में रहे और छोटा वाला एंगल right side में रहे, theta कोण है आप देखो, तो theta क्या है आपका, 4x, यहाँ पर क्या लिखा है, 2n pi, plus minus, यहाँ पर alpha, alpha 2x, n belongs to what, n belongs to z, क्या x की value निकल गई, नहीं, तो फिर क्या करेंगे हम, 2 column बना दो, एक में ले लो, आप n, एक में आप positive sign consider कर लो, और एक में आप negative sign consider कर लो, तो when you will consider positive sign, तो यह हो जाएगा, 4x is equal to 2n pi, plus 2x, यह 2x उदर भेज़ दो, x is equal to n pi, where n belongs to z, यह आपका अंसर हो गया, अब इदर देख लो, जब माइनस लेते हो ता आप आजाएगा, 4x is equal to 2n pi, माइनस 2x, माइनस 2x उदर भेज़ दो, 6x, 2n pi, x is equal to कितना, 2n pi by 6, यहने n pi by 3, n belongs to z, यही की यही आंसर हमारे कल भी आये थे, मतलब पिछली वीडियो में भी आये थे, जो मैंने आपके लिए बनाया था, उस वीडियो में भी यही आंसर थे, तो यह था आपका question number 5, अब हम आगे बढ़ते हैं भी दोस्तों, question number 6, जैसा मैंने आपसे promise किया था, कि मैं सारे questions करूँगा, सारे question कर रहा हूँ, अगर आपको कोई question आ रहा हो, तो आप तुरंट से इसके skip करके, आगे बढ़ते हैं, और आपको लगता है, यह वीडियो जो मैं बनाता हूँ, आप लोगों के लिए, वो useful हैं, आपके साथियों के लिए, दोस्तों के लिए, जिनको आप जानते हो, जिनको आप नहीं जानते हो, तो उनकी मदद जरूर करिये, करना कुछ भी नहीं, खाली आपको subscribe करना है, like करना है, और share का बटन दबाना है, आप question number 6, यह book है, आपको देखने को मिल गई, NCRT, 6th question है, cos 3x, plus cos x, minus cos 2x, is equal to 0, तो इसमें एक काम करें, आप इसमें cos c plus cos d का formula लगा दे, formula के लिए मैंने एक exclusive video बना है, दोस्तों, जिसमें आप देख सकते हैं, की वो formula कैसे derive होते हैं, तो इसमें मैं cos c plus cos d का लगाऊंगा, और quote यहाँ पर कर रहा हूं, cos c plus cos d, यह आएगा आपका, 2 cos c plus d by 2, cos c minus d by 2, यह formula, तो यहाँ पर लग गया आपका formula, तो यह हो जाएगा, 2 cos 3x plus x by 2, 2 cos 3x minus x by 2, minus cos 2x is equal to 0, क्या common आ रहा है, आप common ले लें, आपका common आ रहा है, cos 2x, यह भी cos 2x ही है, इसलिए common आ गया, बचेगा क्या आपके पास, आपके पास बचेगा 2 cos, 3x minus x, 2x upon 2 cos x minus 1, आप लिख सकते हैं, cos 2x is equal to 0, या फिर, 2 cos x minus 1 is equal to 0, ठीक है, दो numbers का product, अगर 0 है, तो उसमें से 1 न एक 0 होगा, cos 2x 0 है, जो आप देख लो, ये वाला formula लगाना है, तो लगा दो, ये लगाना है, तो फिर ऐसा लिको, cos 2x is equal to cos pi by 2, और वो लगाना है, तो आप direct लगा दो, 2x is equal to, 2n plus 1, pi by 2, n belongs to z, where n belongs to z, अब आपको x की value निकालना है, तो फिर divide कर दो इसको, ये उजाएगा, 2n plus 1, pi by 4, where n belongs to what, n belongs to z, और इसमें देखो, इसमें आपको आजाएगा, cos x is equal to 1 by 2, तो cos x 1 by 2 का बोता है, देखिए, cos x is equal to cos, pi by 3 पे, तो x की value, फिर इससे निकालना पड़ेगी आपको, ये cos theta equal to cos alpha से, तो ये जाएगा, 2n pi, plus minus, pi by 3, n belongs to z, तो ये था दोस्तों, इसका answer, कौन सा, question number 6 का, ऐसे आपकी book में, 9 questions है, तो जैसा 6th question है, उससे मिलता जूलता ही, आपका question number, 9 भी है, फिर भी मैं आपको, हलकी book की hint दूँगा, उसमें, तो मैं रेक्याल से, 9th, 6th और 9th, दोनों सेम ही, सेम टू सेम मतलब, like concept बे, based question है, 9th भी, तो 9th आप ये से कर सकते हो, लेकिन फिर भी मैं आपको, थोड़ी सी, उसकी hint दे देता हूँ, by sign x plus sign 3 x, plus sign 5 x, is equal to 0, तो ये, इसको लिखपाएंगे हाँ, sign x plus sign 5 x, pair ये से बनाएं हमने, कि उनको add करके, अगर 2 से divide करेंगे तो या जाएगा, और आपको एक step बाद हो, अच्छे से समझ में आएगा, यहाँ लगेगा, साइन सी प्लास साइन डी तो मैंने आपको फॉर्मूला झो डेरिवेसन की जो वीडियो है उसमें देखो साइन सी प्लास एस इस टू स सी टू स सि तो टू स सी का मतलब हुआ कि पहले में साइन आएगा सी प्लस डी बाई टू में और कॉस में आएगा एक्स मैनस 5x बाई टू और आएगा यहां पर साइन 3x यह देखिए अब इसमें से साइन 3x ले ले लेते हैं common तो bracket में आएगा twice cos x-5x हो जाएगा minus 4x divided by 2 तो minus 2x minus 2x plus 1 is equal to 0 या तो sin 3x 0 होगा या फिर ये cos minus 2x हो जाता है cos 2x तो ये हो जाएगा minus 1 by 2 cos minus 1 by 2 कब होगा ये थोड़ा सा आप याद रखना इसके लिए भी वीडियो है मेरे जो trigonometric के basic videos आप जरूर देखेगा cos 120 degree याने 2 pi by 3 पर होगा ये तो ये हो जाएगा आपका cos 2x अब direct आप 2x is equal to 2 pi by 3 नहीं लिखेंगे पहले formula लगाएंगे 2x is equal to 2n pi plus minus 2 pi by 3 where n belongs to z आप चाहें तो आप उड़ा सकते हैंगे 2 से ये 2 को cancel कर दें ये 2 2 सारे cancel कर दें ये आपका answer हो गया क्या हो गया आपका answer x is equal to n pi plus minus pi by 3 n belongs to z और इस वाले में लगा दें उपर वाला तो ये जाएगा 3x is equal to n pi x is equal to n pi by 3 और n belongs to z लिखना आपको भूलना नहीं है अगर आप n belongs to z लिखना भूल गए तब फिर प्रॉब्ले में अभी टाइम हुआ है अठारा मिनिट अठारा मिनिट में हमने ये सब कुछ किया है अब आप देखिए आपका सेवन्थ प्रॉब्ले में मैंने आपको कहा था कि सारे questions करूँगा और ये पूरा chapter हम अच्छे से निप्टाएंगे और मैं इससे आगे भी discussion करूँगा अब आपका problem है 7th sin 2x plus cos x sin 2x plus cos x is equal to 0 sin 2x का आपको formula याद है 2 sin x cos x plus cos x is equal to 0 आप cos x को ले लीजिए common जैसे ही आप common लेंगे तो आपके पास ही आ गया अब आपको काफी बात समझ में आ चुकी है या तो cos x 0 होगा या फिर ये 2 sin x plus 1 इससे sin x की value निकाल ले इसका वाला लिखते है आप प्लस वन प्लस वन प्लस वन प्लस वन प्लस टू यह आंसर हो गया लेकिन अंसर में इसका भी आंसर साथ में रहेगा तो दोनों मिला के आंसर लिखने यह साइन अब माइनस साइन में अंदर जा सकता है कॉस में अंदर नहीं जा सकता इसलिए कॉस में 90 डिगरी के ऊपर के भी एंगल्स आने चाहिए आपको अब आप फॉर्मूला लगा दें x is equal to n pi plus minus 1 to the power n into minus 5 by 6 n belongs to z अगर आप इसको भी minus 1 मान लें minus अच्छे से clear लिख देता हूं मैं minus 5 by 6 इसको भी minus 1 मान लेंगे तो यह minus 1 to the power n plus 1 हो जाएगा या फिर minus plus minus हो जाएगा तो आप ऐसा भी लिख सकते n pi minus 1 to the power n plus 1 n belongs to z यह आपका आंसर है और यह आंसर है दोनों आपके आंसर है यह और यह यह और यह यह दोनों ही आपके आंसर होंगे दोनों को मिला करके आंसर बनेगा अब आपकी बुक का जो question number 8 है वो लिखा हुआ है उसको भी मैं कर देता हूं तो अपना यह एक set पूरा हो जाएगा कि हमने इस से इसको कर दिया खतम तो वो question number 8 है sec square 2x is equal to 1 minus 10 2x question number 8 sec square 2x is equal to 1 minus 10 2x तो sec square 2x की identity लगा देंगे तो यह जाएगा 1 plus 10 square 2x यह जाएगा 1 यह 1 से 1 cancel यह minus 10 2x minus 10 2x को अगर आप इधर भेजें तो यह जाएगा 10 square 2x plus 10 2x अब आप क्या common ले सकते हैं तो अब आप common ले सकते हैं इसमें से 10 2x तो 10 2x को आप common ले लें तो अंदर बचेगा आपके पास 10 2x plus 1 is equal to 0 तो यह क्या imply करता है it implies या तो 10 2x 0 होगा या फिर यह 10 2x plus 1 0 होगा तो 10 2x 0 है तो 10 theta equal to alpha का लगा देंगे यह जाएगा 2x is equal to n pi plus minus अच्छा 0 नहीं लगाना है हमने यह direct लगा दे हैं मैं यह लगाने की सोच रहा था 10x is equal to 10 0 भी लिख सकते थे 0 लिखते तो यहाँ 0 हो जाता तो भी n pi ही आता तो it's enough n belongs to z अब x की value हो जाएगी n pi by 2 n belongs to z इसको और देख लें आप 10 2x is equal to यह जाएगा आपका 10 of minus pi by 4 minus को अंदर जाने दे 10 में minus अंदर जा सकता है cost में नहीं जा सकता और अब आप लगा देंगे formula वह formula लगाई है 2x is equal to n pi plus minus n belongs to z आप यह किस्टेप और बढ़ा सकते हैं प्लस इंटो माइनस को माइनस लिखके तो यह दोस्तों देखें आपने की एक्सेसाइस थी मेरे काल से 3.4 थी तो हमने उसके trigonometric equations के सारे question देख लिए पर इतना ही करना केवल काफी नहीं होता है आपको कुछ questions additionally भी आना चाहिए तो question number 9 तक हमेरे hopefully हम कर चुके थे तो इसको मैं आपके उसके इसाब से मैं इसको 10th question माल लेता हूँ कि आपका 10th question है यह बहुत अच्छा question है लेकिन यह इसका format है यह format इस तरीके का है a sin theta plus b cos theta is equal to c other होगा इस format का question होगा solve करने के लिए तो इसकी trick है कि इसको divide करो under root a square plus b square से यह एक exclusive trick है बहुत अच्छा question है मैं देखो आपको बताता हूँ आपको और clear होगा आप मान लिजे कि आपके पास लिखा है sin x plus root 3 cos x is equal to 2 दिया है और आपको बोला कि इसको solve करिए find general solution of this equation general ही पूचेंगे इसमें तो आप देखें इसमें a क्या है a is 1 b is root 3 और c is what 2 तो आप इसको divide किस से करोगे dividing by under root a square plus b square तो 1 square plus root 3 square से divide कर दो तो यह हो जाएगा 2 तो अगर 2 से इसको divide किया तो यह हो जाएगा 1 by 2 sin x plus root 3 by 2 cos x और यहां पर हो जाएगा 2 by 2 अब यह 2 by 2 से cancel हो करके क्या हो जाएगा यह 2 by 2 से cancel हो करके 1 हो जाएगा अब देखिए आगे क्या लिख सकते हैं इसको वो समझते हम कोसिस करते हैं अब ध्यान से सुनो यह हो जाएगा sin x 1 by 2 को क्या लिख सकते हो तो 1 by 2 को निश्चीत रूप से आप कॉस में चाहोगे तो कॉस में क्या लिख सकते हो आप कॉस 60 डिगरी याने पाई बाई 3 अब कॉस लिखा इसको तो इसको साइन लिख लो तो क्या बन जाएगा sin 60 cos x is equal to 1 यह बन गया आपका sin a plus b तो यह बेरे दोस्तों बन गया sin x plus 5 by 3 sin a plus b से और is equal to 1 है तो यह sin theta है तो इसको भी sin की टर्म्स में लिखो कैसा लिख दोगे इसको sin theta is equal to sin alpha अब वो formula लगाएंगे sin वाला मैंने formula इसलिए रब नी किये तो theta क्या है तो theta आपका बन गया मेरे बच्चों x plus pi by 3 n pi plus minus 1 to the power n into pi by 2 alpha की जगे क्या गया pi by 2 और n belongs to कितना है z यह answer है क्या नहीं यह answer नहीं अब answer के लिए थोड़ा सा अपने को मेहनत और करनी पड़ेगी तो थोड़ी सी मेहनत करने के लिए मैं यह वाले नहीं लगेगी मेरे ख्याल से लगेगी तो आपको याद हो गए एसी कोई चिंता की बात है नी तो इसमें n even or n odd लेना पड़ेगा एक बार n को 2m लेना पड़ेगा यह यह वर लेना पड़ेगा और एक बार n को और लेना पड़े गाएंग को और लेना तो टू हैं माइनस वन भी ले सकता हैं टो एम प्लस भी ले सकता हो वह और क्योंकि दोनो इदो म्हां करता है तो अप देखो X की जाएगे क्या X is equal to क्या हो जाएगा एला बाला sorry X plus pi by 3 थोड़ा बड़ा लिख देता हूँ दिखेगा आपको X plus pi by 3 is equal to N की जाएगे 2M डाल दिया 2M pi और वहाँ पे डाले plus minus 1 to the power 2M pi by 2 तो यह हो जाएगा X is equal to 2M pi minus 1 to the power 2M तो plus 1 हो जाएगा minus 1 की power even number तो plus pi by 2 और यह pi by 3 उदर चला गया M belongs to Z M belongs to Z बस यह आपका answer हो गए बच्चों M belongs to what M belongs to Z यह अब आपका answer आचुका है किसका इस वाले अब यह calculate कर लेना 5 by 6 आएगा इसको calculate करोगे तो अब दूसरा case है जब अपनने इसकी जगे क्या लिया है 2M plus 1 लिया है याने odd लिया है तो क्या होगा X बहुत छोटी सी जगे हो जाएगी मैं इसको भी रब कर देता हूँ तो यहां पर हो जाएगा आपके पास यह order X की जगे आजाएगा X is equal to यहां पर देखे हाँ 2M plus X plus इसमें भी उदर बेच दिया था shift कर दिया था पाई बाई बाई 3 को चलो अगली में बेच देंगे X plus पाई बाई 3 is equal to यह जाएगा 2M plus 1 पाई और plus minus 1 to the power 2M plus 1 into पाई बाई 2 तो X की वैल्यू आजाएगी 2M plus 1 पाई minus 1 to the power 8 तो minus और पाई बाई 3 इदर आगया इन दोनों को calculate कर ले ना और M belongs to Z यह आपका answer हो गया तो इस तरीके से आपने answer निकाल दिया तो यह answer था इसका जो हमने question number मेरे खाल से रे उसका number 10 था तो 10th question का answer यह था अब मैं आपको question number 11 भी देता हूं एक तो 11 भी देखिए आप कि question number 11 क्या है और इसको आप self try करना यह question ऐसा है sin x plus cos x is equal to 1 तो इसमें a और b पहचान लो आप a 1 है आपका और b 1 है तो under root a square plus b square से divide करना पड़ेगा अगर आपने square कर दिया तो एक गलती हो जाएगी क्योंकि अगर मैं आपको गलती क्या होगी वो बताता हूं अगर आप square करते हो squaring squaring करेंगे तो आप ऐसा हो जाएगा sin square x plus cos square x plus 2 sin x cos x और 1 का square तो 1 ही रहेगा यह होजाएगा आपका 1 plus sin 2 x 1 यह 1 से 1 कैंसल हो गया तो यह हो जाएगा आपका sin 2 x is equal to 0 तो इसमें क्या गलती है तो इसमें कोई गलती नहीं है पर इसमें problem क्या होई जब इपने square किया तो आपको 2 solution मिल गए इसका भी solution मिल गया और एक इसका भी solution मिल गया क्योंकि जब आप square करते हो तो 1 का square भी 1 होता और minus 1 का भी square बन हो गया तो इसमें 2 solution से कितने solutions आ गए 2 solutions आ गए इसलिए यह वाली method नहीं prefer करना squaring वाली जो मैंने आपको बताई है उसी method से आप इसको deal करना तो आपका answer आ जाएगा ऐसे ही कुछ questions हम और बना सकते हैं जैसे मैं आपको और एक नमूने के तोर पे बोलता हूँ यह question number 11 था अब question number जैसे माल लीज़े आपके पास 12 थे sec x is equal to 1 plus 10 x है तो आप क्या करें पहले इसको sine cos में बदल दे तो 1 by cos x 1 plus sine x by cos x sine cos में change कर दे कहने का मतलब फिर आप LCM लेंगे तो यह वही हो गया cos x plus sine x upon cos x तो ऐसा कुछ 10 cos 10 sec cosec court में दिखे तो घपराने की बात नहीं है उनका भी dealing ऐसे ही होता है कैसे जैसे मैंने आपको बताया यह देखो आखरी में वैसे ही बन गया ला sine x plus cos x is equal to 1 sine x plus cos x is equal to 1 कभी ऐसा हो सकता है कि यहां root 3 tan x हो तो root 3 tan x होगा तो यहां पर क्या हो जाएगा root 3 तो आप मैं आपको question भी देता हूँ जिसको आप अपने घर पे भी solve कर सकते हैं cosec x is equal to root 3 plus cos x तो आप इसका sorry, cortex root 3 plus cortex इसका answer आप निकालके मुझे बताना फिर हम और आप से discuss कर पाएंगे और एक question में और देता हूँ को कि 13 पे रोकना ठीक नहीं है है ना some people think that this is not a good number so let's come to one more question एक question में आपको fourth question देता हूँ जिसमें आप से expect करूँगा कि आप इसको solve करेंगे और solve करके मुझे बताएंगे sign 4x is equal to sign 3x sign से sign उड़ा मत देना आप दिमाग लगाना question करना 32 minutes से ज़्यादा हो गए है आपने काफी time दिया दोस्तों और आपने देखा कि हमने कितने बढ़िया तरीके से questions किये आप पिछला वीडियो देखिए नौलेज बढ़ाईए दोस्तों के साथ चैनल को like, share और subscribe करें क्योंकि इसे वो ना समझें कि ये केवल marketing के purpose है ये knowledge oriented channel है ये knowledge sharing और knowledge transferring की बात हो रही है तो इसी के साथ wish you good luck मैं था आपके साथ Dr. Tripathi PhD in Mathematics wish you good luck